हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स 2024 का विज्ञान का पेपर वायरल है। इस पेपर का आप सभी को संपूर्ण हल कराएंगे, तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। फ्रेंड्स, यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन हैं उन सभी क्वेश्चनों को एकदम सिंपल तरीका से आप सभी को सिखाने वाले हैं, तो आप वीडियो को एक सेकंड के लिए भी स्किप मत कीजिएगा। और इस पेपर में जितने भी क्वेश्चन बताएंगे उन सभी क्वेश्चन को आप ज़रूर एक बार तैयार करके जाइएगा, ठीक है। देखिए, आपको जब पेपर मिलेगा तो यहाँ पे आपका समय रहता है तीन घंटा पंद्रह मिनट का समय रहेगा और पूर्णांक जो रहेगा टोटल सत्तर नंबर का रहता है, ठीक है। यहाँ पे इसके कुछ निर्देश दिए जाते हैं। इस निर्देश के बारे में आप सभी को बता देते हैं कि जो पंद्रह मिनट रहेगा प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए समय आपको दिया जाता है और इसमें दो खंड होते हैं, खंड और खंड ब होते हैं, ठीक है। खंड और जो खंड ब रहता है ये तीन उपखंडों में विभक्त होता है, क, ख और ग तीन भागों में विभक्त होगा। खंड अ के जितने भी प्रश्न होंगे उसे आपको ओ एम आर सीट पर देना होगा, ये सभी को पता है। खंड अ के जो बहुविकल्पी प्रश्न होंगे प्रत्येक एक एक नंबर का रहता है और खंड ब में जितने भी है वर्णनात्मक प्रश्न रहेंगे, ठीक है। तो 20 नंबर का आपका खंड अ में रहेगा और 50 नंबर का जो शेष बचता है खंड ब में रहेगा, ठीक है। तो ये मेन इंपॉर्टेंट जो आपके निर्देश थे आप सभी को बता दिए, शेष जो है आप पढ़ लीजिएगा। चलिए आपको सीधे प्रश्न हल कराते हैं। ये जितने भी प्रश्न हैं एक प्रकार से सभी इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं, तो आप इन सभी प्रश्नों को जरूर देखें। खंड अ है जिसमें उपखंड क स्टार्ट होता है, इसमें सभी भौतिक विज्ञान के सभी प्रश्न हैं। यहाँ पे बहुविकल्पी प्रश्न आपका है। तो देखिए यहाँ पे पहला नंबर का आपका सवाल क्या है कि एक प्रकाश किरण किसी लेंस के भीतर स्थित किसी बिंदु से बिना किसी विचलन के गुजर जाती है, वह बिंदु लेंस का कौन सा भाग कहलाता है? ऑप्शन है फोकस कहलाएगा, वक्रता केंद्र या प्रकाशिक केंद्र या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो देखिए फ्रेंड्स, इस प्रश्न का तो आपका सही जवाब सी ऑप्शन होगा कि प्रकाशिक केंद्र कहलाता है, ठीक है। यानी कि लेंस में देखिए इस प्रकार से जब आपका एक लेंस बनाते हैं खींचेंगे ना तो यहाँ पे एक बिंदु होता है मुख्य अक्ष के समांतर ये जाता है। देखिए यहाँ से कोई भी प्रकाश किरण जाता है तो इसके मार्ग में किसी प्रकार का विचलन नहीं होता, अपने सीधे मार्ग में निकल जाता है। तो इस बिंदु को ही क्या कहते हैं, प्रकाशिक केंद्र कहते हैं, ठीक है। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन करेक्ट है। चलिए अगले प्रश्न को बताते हैं। दूसरा नंबर देखिए कि एक प्रकाश किरण अवतल दर्पण के वक्रता केंद्र से होते हुए दर्पण के पृष्ठ पर आपतित होती है, परावर्तन कोण का मान होगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए कि अब क्या है, अवतल दर्पण है और प्रकाशिक केंद्र कहाँ से जा रहा है, प्रकाश जो किरण जा रहा है वक्रता केंद्र से। तो यहाँ पे पूछ रहा है कि आपतित किरण होती है तो परावर्तन कोण पूछ रहा है। तो देखिए परावर्तन कोण क्या होता है कि इस प्रकार से देखिए, जैसे ये आपका क्या है, कोई भी अवतल दर्पण बना लीजिए। चलिए ये क्या है आपका अवतल दर्पण है, ठीक है। देखिए इस तरह अवतल दर्पण बनता है, ये मुख्य अक्ष होता है, ये वक्रता केंद्र होता है, ये फोकस होता है, ठीक है, और ये ध्रुव होता है। तो चलिए ये दिखा देते हैं।
और इसको आप अच्छे से समझिए। देखिए प्रकाश जो प्रकाश की किरण होता है वक्रता केंद्र से होकर जाता है, तो यहाँ पर क्या होता है, आपतित होता है, यहाँ से ये आपतित हुआ और यहाँ से टकराने के बाद ये परावर्तित हो जाएगा। तो ये आपतित किरण और परावर्तन जो कोण होता है इसके बीच में कोण क्या बन रहा है, तो कोई कोण नहीं बनता। इसका मतलब कितने अंश का कोण बनेगा, जीरो अंश बनेगा। तो इस चीज़ को आप ध्यान दीजिएगा। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए सभी प्रश्नों को इसी प्रकार से आपको समझा के बताएंगे, तो एक बार आप समझ के लिखेंगे तो आप तुरंत आप बोर्ड के एग्जाम में आंसर दे सकते हैं। ठीक है, देखिए तीसरा नंबर का सवाल क्या है कि एक सामान्य आंख वाला व्यक्ति किसी वस्तु को सुस्पष्ट रूप से देख सकता है यदि वस्तु की दूरी आंख से होगी। ठीक है, तो ऑप्शन देखिए 50 सेंटीमीटर से लेकर 100 मीटर के बीच में, 25 सेंटीमीटर से अनंत के बीच में होना चाहिए, या 100 सेंटीमीटर से लेकर 100 मीटर के बीच, या 25 सेंटीमीटर से लेकर 150 सेंटीमीटर के बीच। देखिए सामान्य आँख है ना, तो उसका निकट बिंदु 25 सेंटीमीटर और अनंत बिंदु मतलब दूर बिंदु अनंत होना चाहिए। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यहाँ से एक चीज़ याद रखिएगा कि सामान्य आँख का निकट बिंदु यदि प्रश्न पूछता है कभी भी, तो निकट बिंदु 25 सेंटीमीटर होता है सामान्य आँख का, और दूर बिंदु कितना होता है, दूर बिंदु होता है आपका अनंत। ये एक सामान्य आँख की विशेषता होती है। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए चौथा नंबर का, कि किसी परिपथ में लगे विभवांतर को स्थिर रखते हुए परिपथ के प्रतिरोध को तिगुना कर दिया जाता है, तो परिपथ में धारा का मान आपको बताना है कि परिपथ में धारा का मान क्या हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे आप ध्यान दीजिए कि किसी परिपथ में लगे विभवांतर, देखिए विभवांतर को स्थिर रखते हुए परिपथ में प्रतिरोध को क्या किया जा रहा है, तिगुना किया जा रहा है, तो धारा का मान क्या हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए आप सभी को पता है कि I equal to V upon R होता है ओम के नियम के अनुसार। अब यहाँ पे देखिए कि आपका प्रतिरोध तिगुना हो रहा है और भी आपका स्थिति ये तिगुना होगा तो धारा, ये धारा क्या हो जाएगा, इसका तिहाई भाग हो जाएगा। यानी कि ये तिगुना होने का मतलब क्या होगा कि ये तिहाई भाग हो जाएगा। क्यों होगा, देखिए आर इन्वर्सली मतलब I proportional to one upon R होता है, तो जैसे ही यहाँ पे प्रतिरोध बढ़ता है वैसे ही धारा का मान क्या होता है, कम होता है। यहाँ पे आपका प्रतिरोध क्या होता है, तिगुना होगा तो ये तिहाई भाग धारा आपका कम हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन तिहाई क्या दिया, तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। अगला प्रश्न देखिए आप पांचवा नंबर का, कि किसी मकान में 200 वोल्ट पर विद्युत आपूर्ति की जाती है। मकान में 100 ओम 200 ओम प्रतिरोध के दो विद्युत बल्ब प्रतिदिन एक घंटा प्रयोग में आते हैं, तो प्रतिदिन प्रतिदिन विद्युत ऊर्जा की खपत पूछ रहा है कितना होगा। तो इस सवाल को देखिए आप पूरा डिटेल में इसको समझ लीजिए। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे 200 ओम और 200 ओम के दो विद्युत बल्ब है। तो पहले विद्युत बल्ब क्या ज्ञात करते हैं, पहले विद्युत बल्ब पर विद्युत ऊर्जा ज्ञात करते हैं। तो देखिए पहला बल्ब, यानी पहले बल्ब के द्वारा, पहले बल्ब के द्वारा कितनी विद्युत ऊर्जा खपत होगा। तो देखिए डब्लू वन से दिखाते हैं या डब्लू वन से ना दिखा पी वन दिखा देते हैं, पी वन। तो शक्ति का फार्मूला क्या होता है, वी स्क्वायर आर टी होता है। यहाँ पे देखिए वी का मान क्या, प्रत्येक स्थिति में 200 ही वोल्ट लेना है, तो यहाँ पे 200 है तो 200 गुणे आर का मान कितना है आपका, तो आर का मान 100 है तो यहाँ पे 100 ले लीजिए। और देखिए वी पे स्क्वायर है तो यहाँ पे आप स्क्वायर कर लीजिए। और गुणे टी का मतलब समय कितना दिया, एक घंटा दिया है तो यहाँ पे एक ले लीजिएगा, ठीक है। अब इसको हल कर लीजिएगा। देखिए 200 गुणे 200 अपान 100 हो जाएगा, एक का गुणा करेंगे तो इतना हो जाएगा। देखिए जीरो से जीरो कट जाएगा, जीरो से जीरो और दो दूना के चार सौ, क्या हो जाएगा, 400 वाट हो जाएगा। और 400 वाट हुआ ये। अब देखिए यहाँ पे क्या है आपका 400, देखिए यहाँ पे क्या है घंटा, तो 400 घंटा हो जाएगा, 400 वाट घंटा, 400 वाट घंटा, यानी एक घंटा में 400 बिजली खपत होगा। अब देखिए दूसरे बल्ब में कितना होगा, दूसरे बल्ब, दूसरे बल्ब में पी टू ले लीजिए, इसे क्या हो जाएगा वी स्क्वायर अपन आर. देखिए वी का मान कितना है, तो वी का मान आपका 200 ही है, प्रत्येक स्थिति में 200 ही लेना है, स्क्वायर है तो स्क्वायर कर लीजिए अपान। अब आर का मान दूसरे बल्ब के लिए कितना है 200 ना, तो यहाँ पे 200 लीजिएगा, 200 और गुणे समय का मान दिया है यहाँ पे एक घंटा ही दिया है तो एक ले लीजिएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए क्या करना है, 200 तो 200 गुणे 200 अपान 200, ठीक है। एक का गुणा करेंगे तो उतना ही होगा, 200 से 200 कट जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा 200 वाट घंटा। वाट घंटा इसलिए लिखा जा रहा है कि आपका क्या है, देखिए यहाँ पे कि एक घंटे में 200 वाट खर्चा हो रहा है, तो टोटल मतलब कुल आपका कितना बिजली खर्चा होगा, तो कुल खर्च तो P बराबर हो जाएगा P1 one plus P two, सभी को जोड़ लीजिए, P1 one plus P two. P one का मान कितना है 400 और प्लस 200 जोड़ लीजिए कितना, चार दो छः सौ, छः सौ वाट घंटा होगा, ठीक है, वाट घंटा। तो देखिए इसका जवाब क्या होगा, 600 वाट घंटा हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं ऑप्शन में, तो ऑप्शन में देखिए बी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, तो पांचवा का बी करेक्ट हो जाएगा। अगला देखिए छठा नंबर का सवाल, आप ध्यान दीजिएगा कि किसी गोलीय दर्पण तथा किसी लेंस की फोकस दूरी माइनस पच्चीस सेंटीमीटर है, संभवतः दर्पण कौन सा होगा और लेंस किसका होगा। मतलब यहाँ फोकस दूरी, तो देखिए आपको बताते हैं कि आपको गोलीय दर्पण देखना है ना, तो गोलीय दर्पण में आपको बताना है कि किस दर्पण का माइनस आता है। तो देखिए आपको अवतल दर्पण पता होगा, अवतल अवतल दर्पण की जो फोकस दूरी होता है क्या होता है, माइनस में होता है, ठीक है। तो पहले नंबर पर तो अवतल दर्पण होगा। दूसरा लेंस में देखिए, तो लेंस में क्या होगा, तो लेंस में देखेंगे किसका माइनस होता है, तो उत्तल लेंस उत्तल करें अवतल लेंस का होता है, किसका, अवतल लेंस जो होता है उसकी भी फोकस दूरी किसमें आती है, माइनस में ही आती है, ठीक है। ठीक है, तो यहाँ पे माइनस दिया है तो यहाँ पे अवतल लेंस की फोकस दूरी माइनस और अवतल लेंस की फोकस दूरी माइनस, तो आपका दोनों का अवतल का ही माइनस होता है, तो दोनों क्या हो जाएगा, दर्पण भी अवतल होगा और लेंस भी अवतल हो जाएगा, तो दोनों क्या हो जाएंगे, अवतल। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो जैसे समझाएं इस तरह सवाल आपसे पूछे तो जैसे समझा रहे हैं इसी तरह लगाइएगा, ठीक है। अब देखिए आपके सामने सातवां नंबर का सवाल है कि किसी विद्युत परिपथ में दो ओम, चार ओम, छः ओम के तीन प्रतिरोध श्रेणी क्रम में जुड़े हैं। परिपथ में दो एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है। प्रत्येक प्रतिरोध के सिरों के बीच विभवांतर क्रमशः होगा, ठीक है। देखिए आपको चित्र बना के सिंपल तरीका से समझा देते हैं। इसका मतलब देखिए पहले नंबर पे किस क्रम में दिया है, श्रेणी क्रम में ना, तो श्रेणी क्रम में बनाएगा इस तरह, देखिए ये बनेगा आपका श्रेणी क्रम में, ठीक। और ये क्या है आपका, एक बैटरी मान लगा दीजिए यहाँ से इस प्रकार से। देखिए यहाँ पे दो दिया है, यहाँ चार दिया है, यहाँ पे छः दिया है। इसमें दो एम्पियर की धारा बह रही है, यहाँ पे दो एम्पियर की धारा क्या हो रही है, बह रही है। एम्पियर को ऐसे दिखाते हैं, ठीक है। अब देखिए श्रेणी क्रम में क्या होता है, प्रत्येक स्थिति में आपका धारा का मान समान होता है। तो यहाँ पे पूछ रहा है विभवांतर, तो देखिए विभवांतर भी बराबर क्या होता है, I R होता है। क्या होता है, I R होता है। तो देखिए आपको पहले वी वन ज्ञात कर लेते हैं। देखिए इसके क्रॉस वी वन, वी टू और वी थ्री कर लेते हैं। तो देखिए वी वन कितना हो जाएगा, तो आई का मान समान होगा लेकिन आपका प्रतिरोध का मान अलग अलग होगा। तो देखिए आपको आर वन ले लेते हैं, यानी कि यहाँ पे आई का मान दो है, दो गुणे यहाँ पे कितना हो जाएगा, दो दूना के चार हो जाएगा। इसी तरह वी टू कितना हो जाएगा, तो धारा का मान कितना हो जाएगा, देखिए I R to, तो आई का मान तो दो ही रहेगा, आर टू का मान कितना हो जाएगा चार, तो चार दूना के आठ वोल्ट हो जाएगा। इसी तरह वी थ्री लीजिएगा, वी थ्री क्या हो जाएगा, I R three होगा, तो यहाँ पे आई का मान तो दो रहेगा आपका, आर थ्री का मान कितना हो जाएगा छः, तो छः दूना के बारह, यानी कि देखिए चार वोल्ट, आठ वोल्ट, बारह वोल्ट, यही आपका क्या होगा आंसर। तो चलिए चार आठ बारह क्रम से देखिएगा ना, चार आठ बारह कहाँ पे दिया है, देखिए चार आठ बारह, तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। चार वोल्ट होगा पहले में और दूसरे में आठ और तीसरे में बारह वोल्ट। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल है उपखंड ख, ठीक है। आठवां नंबर का है कि Z N plus H two S O four, यहाँ पे है Z N S O four plus H two O, ये अभिक्रिया बताना है कि कौन सी अभिक्रिया ये है, ठीक है। तो यहाँ से देखिए आपको क्या हो रहा है कि जेड एन जो हो रहा है एस ओ फोर को यहाँ से विस्थापित कर दे रहा है, तो Z N S O four के साथ में आ रहा है और हाइड्रोजन यहाँ से विस्थापित हो जा रहा है ना, यानी कि देखिए हाइड्रोजन क्या हो रहा है यहाँ से विस्थापित हो रहा है। ये कौन सा अभिक्रिया हो जाएगा, विस्थापन अभिक्रिया होगा। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि Z N plus H two S O four, तो ये Z N S O four बनता है, एच टू ओ बन, एच टू बनता है और हाइड्रोजन मतलब विस्थापित होता है, इसलिए ये विस्थापन अभिक्रिया हो जाएगा। अगला देखिए नौ नंबर का N A two C O three का प्रचलित नाम है, यानी सोडियम ये कार्बोनेट होता है, इसका प्रचलित नाम क्या है, तो ये आपको नाम बताना है, ठीक है।
तो एन ए टू जो सी ओ थ्री होता है ये किसका आता है, देखिए ब्लीचिंग पाउडर। तो आप देखिए ब्लीचिंग पाउडर का फार्मूला, बेकिंग पाउडर का फार्मूला और प्लास्टर ऑफ पेरिस का फार्मूला आप जरूर याद रखिएगा। एन ए टू सी ओ थ्री जो होता है धावन सोडा का फार्मूला होता है, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि N A two C O three का प्रचलित नाम धावन सोडा है। आप जरूर ब्लीचिंग पाउडर का जैसे फार्मूला होता है सी ए ओ सी एल टू, इसको याद रखिएगा, ब्लीचिंग पाउडर का फार्मूला ये होता है। प्लास्टर ऑफ पेरिस का फार्मूला क्या होता है कि C A S O four half H two O होता है, ठीक है, इसको भी साथ में आप याद रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जितने बताए हैं इन सभी फार्मूला को आप जरूर याद रखिए, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए 10 नंबर का आपका सवाल है कि निम्नलिखित में से क्षार धातु है, आपको क्षार धातु बताना है। Option N A F E M G A U. तो यहाँ पे क्षार धातु के बारे में बताना था, जो क्षार धातु कौन सा होता है, तो इसमें जो सोडियम होता है क्षार धातु के अंतर्गत आता है, तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला 11 नंबर देखिए कि कॉलम ए में दिए गए यौगिकों का सुमेलन कॉलम बी में दिए गए उनके उदाहरणों से कीजिए। देखिए यहाँ पे कॉलम ए में यौगिक दिया है, इसके यहाँ पे उदाहरण दिया है, तो यहाँ पे आपको मिलान करना है कि कॉलम ए और कॉलम बी में कौन सही होगा। देखिए हैलो एल्कोहल में आप याद रखिएगा कि हैलो एल्केन जो होता है इसमें आपका जो पहचान इसका होता है कि सी एल होता है, बी आर होता है और साथ में आई आपका क्रियात्मक समूह के रूप में लगा होता है, जिसके साथ में ये होगा ये हैलो एल्केन होगा। तो देखिए अब चलिए देख लेते हैं, तो ऑप्शन में इसमें देखेंगे तो इसका मतलब हो जाएगा कि पहले का आपका सेकेंड वाला होगा। फिर इसके बाद एल्कोहल, देखिए एल्कोहल का क्रियात्मक समूह क्या होता है, ओ एच होता है, जिसके साथ में ओ एच होगा वह एल्कोहल का होगा, तो एल्कोहल का देखिए ये वाला हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पे फर्स्ट हो जाएगा। कीटोन का क्रियात्मक समूह क्या होता है, तो सी डबल बांड, इस तरह सी डबल बांड ओ होता है, तो जहाँ पे ये रहेगा वो इसका क्रियात्मक समूह हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं कीटोन का क्या होगा, देखिए यहाँ पे दिया है तो इसका मतलब ये इससे मिल जाएगा। एल्कीन जो शेष बच रहा है एल्कीन का ये हो जाएगा। एल्कीन का पहचान क्या होगा, डबल बॉन्ड इस तरह रहता है, डबल बॉन्ड जहाँ पे रहेगा तो एल्कीन हो जाता है ना, तो इसका मतलब ए का सेकेंड वाला था। चलिए ऑप्शन में यहाँ पे चार ऑप्शन यहाँ पे नीचे दिया है, तो यहाँ पे देखिए ए का कौन सा, ए का सेकंड है, तो ए का सेकंड देखिए कहाँ पे दिया है, तो देखिए ए का सेकंड ये दिया है, ए का सेकंड ये दिया है, जबकि ए का थर्ड ये दिया, तो ये वाला ऑप्शन कट जाएगा, ये वाला ऑप्शन कट जाएगा। अब ए का सेकंड हो गया, अब बी का देखते हैं, बी का कौन सा पहला है ना, तो बी का पहला देखिए, देखिए बी का पहला यहाँ पे दिया है, लेकिन बी का यहाँ पे चौथा दिया, तो ये ऑप्शन कट गया, तो इसका मतलब ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह आप मिलान कीजिएगा। तो ग्यारह का कौन सा सही होगा आपका, ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न आपका है, क्षार धातुएं हैं, तो क्षार धातु कौन सा होता है, अभी बताएं कि सोडियम क्षार धातु के अंतर्गत आता है, जो ऊपर प्रश्न एक पूछा था। तो देखिए आपका लिथियम हुआ, सोडियम हुआ और पोटेशियम, ये क्षार धातुएं होती हैं, तो इसका सही जो बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, इसे याद रखिएगा। अब देखिए अगला आपका है कि सवाल कि एल्काइन ना, यहाँ पे क्या है, एल्काइन का सामान्य सूत्र होता है।
तो देखिए यहाँ पे आपको तीन होता है, तीनों आपको बता देते हैं ना, चलिए यहीं पे बता देते हैं। एक होता है एल्केन, तो C N H two N plus two होता है, तो ये हो जाएगा एल्केन का फार्मूला। किसका हो जाएगा? एल्केन, एल्केन का हो जाता है। एल्केन के बाद एल्कीन आता है, तो देखिए ये होता है C N H two N लिखा रहेगा, तो ये एल्कीन का फार्मूला होता है, एल्कीन, ठीक है। एक होता है एल्काइन, तो C N H two N minus two, तो ये होता है एल्काइन का, एल्काइन, एल्काइन। तो तीनों फार्मूला को याद रखिएगा। अब यहाँ पे आपसे पूछा है कि एल्काइन का सूत्र, सामान्य सूत्र क्या है, तो एल्काइन का ये है, सी वाला ऑप्शन सही है। तीन तीनों में से कोई भी आपको दे सकता है, ये किसी का फार्मूला नहीं होता है, ठीक है। देखिए उपखंड ग स्टार्ट होता है। चौदह नंबर का सवाल है कि पौधों में जड़ों द्वारा अवशोषित जल व खनिज लवण का परिवहन किसके माध्यम से होता है। यहाँ पे देखिए जल दिया है, तो जल किसके द्वारा होता है, तो ये होता है जाइलम के द्वारा, तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। पंद्रह नंबर का है कि स्वास्थ्य मनुष्य में सामान्य रक्तदाब होता है, तो इसका सामान्य रक्तदाब कितना होता है, एक होता है तो एक सौ बीस बटा के एक सौ अस्सी होता है। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन आप सही कर लीजिएगा कि बीपी क्या होता है, एक सौ बीस बटा के अस्सी होता है। अगला देखिए सोलह नंबर का, निम्नलिखित में से कौन सा समजात अंगों का सर्वश्रेष्ठ उदाहरण है, तो यहाँ पे इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, चमगादड़ और पक्षियों के जो पंख होते हैं समजात अंगों के अंतर्गत आते हैं, तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए सत्रह नंबर का सवाल, आप ध्यान दीजिएगा कि मेंडल के अनुसार मटर के पौधे में निम्नलिखित में से कौन सा जीनोटाइप लंबे तने झुर्रीदार बीजों के लक्षण को व्यक्त करता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका हो जाएगा कैपिटल टी टी और स्मॉल आर आर. तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि लंबे तने और झुर्रीदार बीज के लक्षण को जो व्यक्त करता है कैपिटल टी टी और स्मॉल आर आर व्यक्त करता है, ठीक है। अगला देखिए अट्ठारह नंबर का, द्विखंडन विधि द्वारा अलैंगिक जनन किसमें होता है, आपको बताना है। तो यहाँ द्विखंडन विधि द्वारा जो अलैंगिक जनन होता है आपका, ये होता है आपका अमीबा में। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, द्विखंडन विधि द्वारा अलैंगिक जनन अमीबा में होता है, ठीक है। अगला देखिए उन्नीस नंबर का सवाल है कि स्थानीय निवासियों द्वारा वन संपदा को बचाने हेतु प्रसिद्ध चिपको आंदोलन कहाँ आयोजित हुआ था। तो जो ये चिपको आंदोलन देखिए फ्रेंड्स आयोजित हुआ था, ये हुआ था आपका हिमालय के गढ़वाल क्षेत्र में, तो हिमालय में हुआ था। तो देखिए इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला, कि हिमालय के गढ़वाल क्षेत्र में हुआ था। अगला प्रश्न देखिए बीस नंबर का कि जठर ग्रंथियां उपस्थित होती है, यानी आपको बताना है कि जो जठर ग्रंथियां होती है कहाँ पर उपस्थित होती है। ये जठर ग्रंथियां जो होती है आपके अमाशय में होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि जठर ग्रंथियां जो होती है आपके अमाशय में उपस्थित होती है, ठीक है। अब देखिए आपका प्रारंभ होता है खंड ब, ठीक है, जिसमें से उपखंड क पहले स्टार्ट होता है, जिसमें भौतिक विज्ञान के सभी प्रश्न आपके पूछे गए हैं। यहाँ पे क्या है कि वर्णनात्मक प्रश्न है, वर्णनात्मक प्रश्न में आपका 21 नंबर का देखिए सवाल है। देखिए जितने भी प्रश्न बता रहे हैं इन सभी प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिए, ठीक है।
यहाँ पे है कि गोलीय दर्पण कितने प्रकार के होते हैं, इनके नाम लिखना है। किसी गोलीय दर्पण की वक्रता केंद्र एवं मुख्य अक्ष की परिभाषा आपको देना है। एक उत्तल दर्पण की फोकस दूरी तेईस सेंटीमीटर, दर्पण के सम्मुख पाँच सेंटीमीटर लंबी वस्तु दर्पण से तीस सेंटीमीटर दूरी पर रखी है। प्रतिबिंब की स्थिति, आकार, प्रकृति ज्ञात करना है। टोटल ये चार नंबर का प्रश्न है। देखिए यहाँ पे बता देते हैं, गोलीय दर्पण जो होता है आपका दो प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के? दो प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के होते हैं। अब कौन कौन सा होता है इनका नाम पूछा है तो आपको नाम पता है। एक होता है अवतल दर्पण और दूसरा क्या होता है, उत्तल दर्पण होता है, दर्पण। ठीक है, तो गोलीय दर्पण कितने, दो प्रकार के, एक उत्तल दर्पण एक अवतल दर्पण। तो ये तो हो गया इसका आंसर। फिर इसके बाद पूछा है कि वक्रता केंद्र क्या होता है, तो गोले के केंद्र को ही क्या कहते हैं, वक्रता केंद्र कहते हैं। मुख्य अक्ष क्या होता है कि वक्रता केंद्र से होके जाने वाला जो रेखाएं होती हो उसे ही क्या कहते हैं, मुख्य अक्ष कहते हैं। ठीक है, तो इसका ये जवाब हो जाएगा। एक एक लाइन का आपको बताना था। ठीक है, अब इसके बाद यहाँ पे क्या है आपका कि एक उत्तल दर्पण की फोकस दूरी 30 सेंटीमीटर, दर्पण के सम्मुख 5 सेंटीमीटर लंबी वस्तु दर्पण से 30 सेंटीमीटर दूरी पर रखी है, प्रतिबिंब की स्थिति, आकार एवं प्रकृति बताना है। तो चलिए इस सवाल को लगा के बता देते हैं आपको। ठीक है, देखिए यहाँ सवाल में जब उत्तल दर्पण दिया है तो पहले आप क्या लिखिएगा, यहाँ पर उत्तल दर्पण लिख लीजिएगा। ठीक है, देखिए यहाँ पे उत्तल दर्पण, देखिए उत्तल दर्पण, देखिए उत्तल दर्पण के लिए फोकस क्या होता है, फोकस का मान जो एफ का मान होता है प्लस में होता है, तो ये प्लस तीस सेंटीमीटर होगा। ठीक है, उत्तल दर्पण के लिए एफ का मान प्लस में होता है, ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। दर्पण के सम्मुख पाँच सेंटीमीटर लंबी वस्तु दर्पण से तीस सेंटीमीटर की दूरी पर रखा गया है, तो यू का मान तो हमेशा माइनस होता है, तो ये माइनस तीस सेंटीमीटर हो जाएगा। ठीक है, यहाँ से आपको भी का मान आपको पहले पता करना है, तो चलिए पहले भी का मान पता करते हैं। दर्पण के लिए फार्मूला होता है वन अपान एफ बराबर one upon V plus one upon U, ये फार्मूला होता है। वन अपान एफ, एफ का मान तीस दिया है, बराबर वन अपान भी का मान ज्ञात करना है प्लस वन अपान यू का मान माइनस तीस दिया है। ठीक है, देखिए वन अपान तीस बराबर वन अपान भी, ये माइनस इसको क्या, प्लस को क्या कर देगा, माइनस, तो वन अपान तीस हो जाएगा। अब इसको इधर पक्षांतर करके लाइए तो एक बटा के तीस, ये माइनस है तो इधर आके प्लस एक बटा के तीस हो जाएगा, बराबर वन अपान भी। ठीक है, ये देखिए आपका क्या है, हर बराबर है तो एक एक कितना दो बटा के तीस हो जाएगा और बराबर वन अपान भी, दो एक एम दो, ये पंद्रह बार में कटेगा, तो इसका मतलब वन अपान भी बराबर कितना, वन अपान, देखिए यहाँ पे कर लीजिए वन अपान भी बराबर वन अपान पंद्रह हो जाएगा। ठीक है, अब पलट दीजिए तो भी बराबर कितना हो जाएगा, पंद्रह सेंटीमीटर हो जाएगा। ठीक है, ये हुआ आपका भी का मान।
ठीक है। तो यहाँ पे प्रतिबिंब कहाँ पे बनेगा, पंद्रह सेंटीमीटर की दूरी पर बनेगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे एक चीज़ क्या पूछ रहा है कि प्रतिबिंब की स्थिति पूछ रहा है, आकार कैसा हो, मतलब आकार कितना बड़ा बनेगा और प्रकृति पूछ रहा है। इसका मतलब यहाँ पे आपको आवर्धन, जब भी आपको आकार ज्ञात करना होगा तो आवर्धन ज्ञात करना पड़ेगा। तो देखिए आपका आवर्धन, रेखीय आवर्धन बराबर क्या होता है, रेखीय आवर्धन दर्पण के लिए आवर्धन, देखिए फार्मूला यम इक्वल टू होता है एच डैश अपान एच बराबर माइनस भी अपान यू, ये तो फार्मूला होता है। अब देखिए यहाँ पे आपको एक चीज़ दिया है कि दर्पण के सम्मुख पाँच सेंटीमीटर लंबी वस्तु रखा गया है, यानी कितना वस्तु की लंबाई है तो पाँच। तो देखिए एच डैश जो होता है प्रतिबिंब की लंबाई होता है और एच जो होता है वस्तु की लंबाई। तो यहाँ पे एच डैश अपान एच का मान कितना दिया है पाँच, यहाँ पे देखिए माइनस भी का मान कितना आया आपका पंद्रह, तो यहाँ पे पंद्रह रखिएगा। यू का मान कितना आया आपका, तो यू का मान माइनस तीस है, तो यहाँ पे माइनस तीस रख लीजिएगा, ठीक है। अब ये माइनस से माइनस आपका क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पर होगा एच डैश अपान पाँच, देखिए पंद्रह के हम पंद्रह, पंद्रह दूना के तीस यानी एक बटा के दो। यहाँ एच डैश बराबर पाँच के एक में करेंगे पाँच बटा के दो हो जाएगा। तो एच डैश बराबर कितना हो जाएगा, दो का भाग पाँच में देंगे दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे एक चीज़ आप देखे होंगे कि आपकी वस्तु की जो लंबाई दिया है पाँच दिया है, लेकिन प्रतिबिंब का कितना बनना है उसका आधा बन रहा है, ठीक है, आधा बन रहा है। तो अब इसकी प्रकृति के बारे में कैसे लिखेंगे, इसलिए कि प्रतिबिंब की स्थिति, आकार एवं प्रकृति पूछा है। तो यहाँ पे आप लिखिएगा आंसर में, देखिए कैसे लिखेंगे बता रहे हैं। लिखिए लिखिएगा कि वस्तु का प्रतिबिंब, वस्तु का प्रतिबिंब, प्रतिबिंब, देखिए ये प्लस आने का मतलब भी का मान यदि प्लस आता है तो वस्तु का प्रतिबिंब कैसा बनता है, सीधा, वस्तु का प्रतिबिंब सीधा, ठीक है। और कैसा बनेगा, आभासी, आभासी। और कहाँ पे बनेगा, दर्पण के पीछे बनेगा, दर्पण के पीछे पंद्रह सेंटीमीटर दूर, ठीक है, पंद्रह सेंटीमीटर दूर। और कितना लंबा बनेगा, दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर लंबाई का बनेगा, ठीक है। तो इतना चीज़ आपको लिखना पड़ेगा यदि पूछता है का बनेगा, बनेगा। तो ये इसका पूरा आंसर था, आपको तो पूरा डिटेल में बताएं। इस तरह सवाल यदि आपसे पूछेगा तो आप ऐसे लगा लीजिएगा सवालों को, ठीक है। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का बाईस नंबर का सवाल है, आँख की समंजन क्षमता का अर्थ समझाइए। किसी उत्तल लेंस द्वारा प्रतिबिंब बनाने के लिए किरण आरेख बनाइए। अब देखिए किरण आरेख बनाना तो कब बनाने का, टू एफ दूरी पर हो और दूसरा आरेख बनाना है टू एफ एवं अनंत के बीच हो। यह टोटल कितने नंबर का है, चार नंबर का ये भी प्रश्न है, ठीक है।
देखिए आपको बताते हैं यहाँ पे कि आँख की समंजन क्षमता क्या होता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे इसका आंसर आपको दिखा बता देते हैं। देखिए समंजन क्षमता बराबर होता है कि नेत्र की समंजन क्षमता वह क्षमता होती है जिसके कारण आँख अपनी फोकस दूरी को समायोजित करके निकट और दूर की वस्तुओं को रेटिना पर फोकस करता है, तो क्या कहलाता है? समंजन क्षमता कहलाता है, ठीक है। स्वस्थ मनुष्य के लिए जो समंजन क्षमता होती है फोर डी होती है। अब देखिए इस तरह आप चित्र भी बना सकते हैं। इस तरह आप मानव नेत्र बना के, ये आप दूर बिंदु रहेगा तो इसका रेटिना प्रतिबिंब बना के दिखा दीजिएगा। निकट बिंदु 25 सेंटीमीटर के वस्तु को रख के रेटिना पर प्रतिबिंब बना के दिखा सकते हैं। ये होता है इसका आँख की समंजन क्षमता, ठीक है। तो देखिए इसके बाद कह रहा है कि आपको किरण आरेख बनाना है। कैसे बनाना है कि जब लेंस में टू एफ दूरी पर वस्तु को रखा गया हो और दूसरा बनाना है कि टू एफ और अनंत के बीच रखा गया हो, ठीक है। देखिए पहले आपको बताते हैं कि जब वस्तु टू एफ वन पर रखा गया हो तो उसका प्रतिबिंब कैसे बनेगा। तो देखिए इस प्रकार से बनेगा। टू एफ वन पर रखेंगे तो मुख्य अक्ष के समांतर जाएगा, तो ये यहाँ से होते हुए जाता है। और दूसरा क्या होता है, प्रकाशिक केंद्र से होके जाएगा, यहाँ पे इसका प्रतिबिंब बनता है। यानी टू एफ वन पर रखा जाता है, टू एफ टू पर ही बनता है। यानी इसको लिखेंगे जब वस्तु टू एफ वन पर हो तो वस्तु का प्रतिबिंब वास्तविक उल्टा तथा वस्तु के बराबर एम टू एफ टू पर बनता है। अब दूसरा प्रतिबिंब देख लीजिए। दूसरा आपसे सवाल उसमें पूछा है कि जब वस्तु अनंत और टू एफ वन के बीच हो तो उसका प्रतिबिंब किरण आरेख इस प्रकार से बनाइएगा। तो यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पे अनंत और टू एफ वन दिखा दीजिएगा। यहाँ पे वस्तु को रख के मुख्य अक्ष के समांतर एक प्रकाशिक केंद्र से गुजारिएगा। द या यहाँ पे इसका प्रतिबिंब एफ टू और टू एफ टू के बीच बनता है, ठीक है। तो यहाँ पे एक लाइन लिखना पड़ेगा बनाने के बाद कि जब वस्तु अनंत और टू एफ वन के बीच हो तो वस्तु का प्रतिबिंब वास्तविक बनता है, उल्टा बनता है, वस्तु से छोटा तथा एफ टू तथा टू एफ के बीच बनता है। तो इस प्रकार से इस प्रश्न का आंसर आप देंगे, ठीक है। तो ये पूरा जो प्रश्न था इसका आंसर आप सभी को बताया है। इन सभी प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिए। देखिए अगला प्रश्न आपका तेईस नंबर का है कि प्रतिरोधों के समांतर संयोजन के किन्हीं दो लाभों का उल्लेख कीजिए। दिए गए परिपथ में प्रत्येक प्रतिरोधों में प्रवाहित धारा, परिपथ में प्रवाहित संपूर्ण धारा का मान ज्ञात करना है। तो यहाँ पे देखिए आपको समांतर क्रम में यदि प्रतिरोधों को जोड़ते हैं तो क्या लाभ है। तो देखिए पहला लाभ आपको यहीं पे बता देते हैं कि पहला लाभ ये होता है कि धारा का मान, धारा जो होता है धारा न्यूनतम होता है। पहला लाभ तो यही है कि धारा न्यूनतम होता है, ठीक है। दूसरा लाभ होता है कि यहाँ पे जो वोल्टेज होता है, वोल्टेज जो होता है एक समान होता है, एक समान, ये इसके लाभ होते हैं ना। तो जब समांतर क्रम में जोड़ेंगे तो धारा न्यूनतम होता है और वोल्टेज एक समान होता है। ये तो लाभ लिखना था। अब यहाँ से क्या करना है कि देखिए यहाँ पे प्रत्येक प्रतिरोध में आपको धारा का मान यानी I one, I two, I three ज्ञात करना है। साथ में आपको संपूर्ण धारा मतलब आई का मान भी ज्ञात करना है। तो देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, यहाँ पे देखिए आपको समझाते हैं। पहले नंबर पे जो ये प्रतिरोध आपका समांतर क्रम में है तो इसको पहले हल करते हैं। तो देखिए जब समांतर क्रम में है तो कैसे हल करेंगे, तो यहाँ पे देखिए आपका आठ, बारह और चौबीस ओम जब समांतर क्रम में, तो देखिए समांतर क्रम में जब प्रतिरोध रहता है तो उसका फार्मूला क्या होता है समांतर क्रम में, देखिए इस प्रकार से वन अपन आर बराबर होता है one upon R one plus one upon R two plus one upon R three, ये होता है फार्मूला। देखिए वन अपन आर वन का मान आठ है प्लस आर टू का मान वन अपन बारह ले लीजिए, आर थ्री का मान वन अपन चौबीस। इसको हल करके पहले तुल्य प्रतिरोध ज्ञात कीजिए। तो देखिए तुल्य प्रतिरोध ज्ञात करते हैं तो आठ, बारह, चौबीस के एलसीएम होगा आपका चौबीस। देखिए आठ तरीके चौबीस यानी तीन हो जाएगा, प्लस बारह दूना के चौबीस, दो एक दो हो जाएगा, चौबीस का चौबीस में देंगे एक हो जाएगा, यानी तीन दो पाँच एक छः, छः बटा के चौबीस हो जाएगा, यानी एक बटा के आर, एक बटा के आर और एक बटा के आर का मान है, देखिए छः एक छः, छः चौक को चौबीस, तो एक बटा के आर बराबर कितना हो जाएगा, एक बटा के चार होगा, ठीक है। तो आर का मान कितना हो जाएगा, चार ओम हो जाएगा, ठीक है। यानी ये आप क्या करते हैं कि लास्ट में इसको पलट दीजिएगा, आर ऊपर ले जाएगा तो यहाँ के नीचे वाला बिन पलट जाता है, ठीक है। तो ये चार ओम हुआ, यानी तुल्य प्रतिरोध पता चला कि चार ओम है। तो कुल धारा कैसे पता चलेगा, तो आई बराबर ओम के नियम के अनुसार आई बराबर क्या होता है, मतलब यहाँ पे लिख लीजिएगा कुल धारा, कुल धारा तो क्या हो जाएगा, आई बराबर भी बटा के आर हो जाएगा। देखिए यहाँ पे आपका भी का मान आठ है तो आठ रखिएगा, कितना रखेंगे आठ, और आर का मान कितना आया है चार, तो देखिए इसको हल कर लीजिए। देखिए चार के हम चार, चार दूना के आठ, यानी कितना आ जाएगा दो एम्पियर हो जाएगा। यानी धारा का मात्रा क्या होता है तो दो एम्पियर होता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे कह रहा है कि प्रत्येक प्रतिरोध में I one, I two, I three ज्ञात करना है, तो यहाँ पे लिखिएगा आई वन बराबर, आई वन बराबर यहाँ पे क्या होगा, देखिए प्रत्येक एक रास, जैसे यहाँ पे है तो इसके एक रास में वोल्टेज आठ होगा, इसके एक रास में वोल्टेज आठ होगा, इसके एक रास में वोल्टेज आठ होगा। क्यों होगा कि वोल्टेज एक समान होता है ना, जो कि यहाँ पे लाभ भी लिखे हैं समांतर क्रम का, तो वोल्टेज एक समान होता है। तो देखिए आई वन ज्ञात करेंगे तो इसके लिए प्रतिरोध आठ हो गया और वोल्टेज भी आठ है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा भी बटा के आर वन, यानी भी का मान आठ है और आर वन का मान भी कितना है आठ है, तो आठ का आठ में भाग देंगे तो कितना आ जाएगा एक एम्पियर हो जाएगा, ठीक है। तो आई वन कितना हो जाएगा आपका एक एम्पियर। इसी तरह आई टू ज्ञात करते हैं तो आई टू भी बटा के are to हो जाएगा। देखिए भी का मान तो आठ ही रहेगा, लेकिन are to का मान कितना हो जाएगा बारह ना, तो यहाँ पे बारह रखिए, यहाँ पे बारह कर लीजिए। देखिए चार दूना के आठ, चार तीन बारह, देखिए अब तीन का भाग दो में दे दीजिए, देखिए दशमलव तीन छः के अट्ठारह, तीन छः के अट्ठारह, तीन छः के अट्ठारह, डॉट डॉट डॉट, इसी तरह एम्पियर में होगा, यानी इतना एम्पियर हो गया। कुल मिला के इसे लिख सकते हैं जीरो दशमलव छः सात, यानी कि यहाँ से छः हटाएंगे तो पाँच से अधिक रहता है, बगल में संख्या जुड़ जाता है, तो इतना एम्पियर हो जाएगा, ठीक है।
अब देखिए आपका ती आई थ्री ज्ञात करते हैं तो आई थ्री बराबर क्या होता है, भी बटा के आर थ्री हो जाएगा। भी का मान तो आठ ही रहेगा, आर थ्री का मान कितना दिया है चौबीस, यहाँ पे आप चौबीस रखिएगा, ठीक है। यहाँ पे क्या कीजिएगा चौबीस, आठ के में आठ, आठ थ्री के चौबीस, यानी एक बटा के तीन, तीन का भाग दे देखिए जीरो दशमलव तितली के नौ, तितली के नौ, तितली के नौ एम्पियर हो जाएगा, ठीक है। एक दो अंक तक दे सकते हैं। तो इस प्रकार से इस प्रश्न का आंसर ज्ञात करना था, जैसे आपको समझाए हैं तो ये आपका पूरा डिटेल में इसका आंसर है। तो इस तरह आप इस प्रश्न को तैयार कर लीजिए, ठीक है। अब देखिए आपके सामने अगले नंबर के प्रश्न है, इन सभी प्रश्नों को आप पढ़ लीजिएगा कि विद्युत चुंबकीय प्रेरण का अर्थ समझाइए, किसी कुंडली में प्रेरित विद्युत धारा उत्पन्न करने के लिए किन्हीं दो विधियों का उल्लेख कीजिए, ठीक है। ये टोटल छः नंबर का प्रश्न है। अगला है कि विद्युत मोटर के बारे में थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा, टोटल छः नंबर का है। तो इन सभी प्रश्नों को आप एक बार सिर्फ देख लीजिएगा ना, पूरा एक बार देख सकते हैं। अब यहाँ से आपको स्टार्ट होता है उपखंड ख, जिसमें आपके पच्चीस नंबर का प्रश्न है। पच्चीस नंबर में आपका पहला नंबर का क का प्रश्न है, ठीक है। निम्नलिखित समीकरणों को संतुलित कीजिए, आपका ये दो नंबर का प्रश्न है संतुलित करने वाला। देखिए यहाँ पे H two S O four plus N A O H, यहाँ बन रहा है N A two S O four, यहाँ पे एच टू ओ है। तो इसको संतुलित करना है तो कैसे संतुलित करेंगे, तो देखिए देखिए संतुलित करना रहेगा तो यहाँ पे देखिए एन ए कितना है दो है, तो पहले यहाँ पे चार ले लीजिएगा, चार यहाँ पे ले लीजिए, दो यहाँ पे बना लीजिए, दो यहाँ पे ले लीजिए और चार यहाँ पे कर लीजिए। मतलब दोनों पक्षों में आपका जो परमाणु की संख्या होता है बराबर होना चाहिए। अब परमाणु की संख्या यहाँ बराबर करके देख लीजिए, देखिए दो दूना के चार हो जाएगा ये, तो चार सोडियम हो गया, चार यहाँ पे हो गया, हाइड्रोजन देखिए दो दूना के चार और चार को यहाँ से हाइड्रोजन हो गया ना, तो यहाँ से हाइड्रोजन। आप इस तरह दोनों पक्षों में क्या होता है कि आप बराबर कर लीजिए परमाणु की संख्या, ठीक है। अगला देखिए कि M G C L two plus two A G N O three, M G N O three plus two A G C L. यहाँ पे देखिए क्या है, सी एल टू इधर दो है तो इधर एक है, तो यहाँ पे दो ले लीजिएगा, सिर्फ दो ले लीजिएगा, तो इसका मतलब टू सी एल हो जाएगा और टू ए जी हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे ए जी एक है तो यहाँ पे भी दो लेंगे जिससे टू ए जी होगा। अब इसके बाद आप मिलान कर लीजिएगा, फिर उसके बाद परमाणु की संख्या अपना दोनों पक्षों में परमाणु की संख्या आप बराबर कर लीजिएगा, ठीक है। दोनों पक्षों में परमाणु की संख्या आप बराबर कर लीजिएगा। देखिए अगला प्रश्न आपका है पहला, अभिक्रिया Z N plus H two S O four Z N S O four plus H two में अभिकारक तथा उत्पाद क्या है। देखिए इधर वाले जो होते हैं ये अभिकारक कहलाते हैं, अभिकारक, और इधर पक्ष में जो होता है मतलब दाएं साइड में ये होता है उत्पाद। तो यही आपको सिर्फ बताना था कि उत्पाद क्या है और अभिकारक क्या है, ठीक है। अगला है कि अमोनिया क्लोराइड के ऊष्मीय वियोजन की अभिक्रिया तथा बनने वाले पदार्थों के नाम आपको लिखना है कि अमोनिया क्लोराइड का होता है ऊष्मीय वियोजन अभिक्रिया आप दिखाएंगे और उसमें कौन सा पदार्थ बनता है आपको बताना रहता है, ठीक है। देखिए इसका ऊष्मीय वियोजन का समीकरण कैसे लिखेंगे, आपको समीकरण ही लिखना है, ये दो नंबर का प्रश्न है। देखिए कैसे लिखेंगे, अमोनिया क्लोराइड होते हैं N H four C L हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा ऊष्मीय वियोजन, तो यहाँ पे लिखिए ऊष्मीय वियोजन जब उसमें वियोजन होगा तो क्या होगा, एन एच थ्री बन जाता है आपका, और क्या हो जाता है, एच सी एल बन जाता है, ठीक है। तीसरा क्या करना था आपको, सिर्फ समीकरण दिखाना था। अब देखिए आपके सामने अगले नंबर के प्रश्न जो है 26 नंबर का क है, निम्नलिखित यौगिकों के आई यू पी ए सी आपको नाम लिखना है, ठीक है। देखिए आपका इसका आई यू पी ए सी नाम कैसे लिखेंगे, बहुत सिंपल सा होता है। देखिए इसका क्या होगा कि देखिए इसमें कार्बन की संख्या एक दो तीन है, तीन कार्बन होने का मतलब ये प्रोपेन होगा। और देखिए यहाँ पे आपका क्या है, कीटोन समूह है तो ओन जोड़ा जाता है, यानी प्रोपेन, देखिए प्रो पे ओन जोड़ देंगे तो प्रोपेनोन हो जाएगा। तो इसका आई यू पी ए सी नाम क्या हो जाएगा, प्रोपेनोन हो जाएगा, ठीक है। तो इसका आप प्रोपेनोन इस तरह बनाइएगा। अब देखिए अगला जो है, इसमें कार्बन की संख्या कितना है, एक दो तीन चार पाँच छः। अब छः कार्बन है यहाँ पे, तो देखिए छः कार्बन होता है तो उसे क्या बोलते हैं, हेक्सेन बोलते हैं। तो इसमें ओ एच है तो इसमें क्या जोड़ जुड़ जाएगा, आल जुड़ता है ना, तो यहाँ पे क्या होगा आपका हेक्से, हेक्सेनाल, क्या हो जाएगा, हेक्सेनाल होता है, ठीक है। तो छः छः कार्बन होने का मतलब हेक्सेन होगा, उसमें आपका ओ एच जो आता है क्रियात्मक समूह मतलब एल्कोहल का आता है, तो आप उसमें क्या जोड़ते हैं, आल जोड़ते हैं, तो यहाँ पे आपका आल जुड़ जाएगा, तो हेक्सेनाल हो जाएगा इसका आई यू पी ए सी नाम। तो दोनों का आई यू पी ए सी नाम आप तैयार कर लीजिए, ठीक है। देखिए अगला प्रश्न जो है, निम्नलिखित तत्वों के परमाणु संख्या तथा संयोजकता बताइए। देखिए ऑक्सीजन की परमाणु संख्या कितना होता है, तो ऑक्सीजन की परमाणु संख्या आठ होता है। इसकी संयोजकता कितना होता है, तो इसकी संयोजकता जो होता है आपका दो होता है। कितने संयोजकता होता है, दो हो जाता है। इसी तरह पोटेशियम की जो परमाणु संख्या होता है उन्नीस हो, आ, क्या होता है, उन्नीस होता है, और इसकी संयोजकता कितना होता है, तो इसकी संयोजकता होता है एक, ठीक है। तो दोनों का आंसर ये है, बस आपको इतना ही बताना था, ये दो नंबर का सवाल था आपका। अगला देखिए सत्ताईस नंबर का, निम्नलिखित पर टिप्पणी आपको लिखना है। टोटल ये छः नंबर का प्रश्न है, ठीक है। यहाँ पे एक योगात्मक एवं प्रतिस्थापन अभिक्रिया क्या होता है। देखिए योगात्मक अभिक्रिया सवाल में कहे या योगात्मक अभिक्रिया कोई संयोजन या संकलन अभिक्रिया के नाम से भी जाना जाता है। देखिए योगात्मक अभिक्रिया क्या होता है कि वे अभिक्रिया जिनमें दो या दो से अधिक पदार्थ संयोग करके केवल एक नया पदार्थ बनाते हैं, संयोजन अभिक्रिया कहलाते हैं। उदाहरण के तौर पे आप याद रख सकते हैं, जैसे सल्फर और ऑक्सीजन के साथ क्रिया करेगा तो एस ओ टू बनता है, तो दो अलग अलग पदार्थ आपस में संयोग करके सिर्फ एक नया पदार्थ बनाता है, तो वही क्या कहलाता है, योगात्मक अभिक्रिया कहलाता है, ठीक है। अगला आपका प्रश्न था कि विस्थापन अभिक्रिया क्या है। तो देखिए विस्थापन या प्रतिस्थापन अभिक्रिया क्या है, वे अभिक्रियाएं जिनमें किसी यौगिक के अणु के किसी एक तत्व का परमाणु अथवा परमाणुओं के समूह के स्थान पर किसी दूसरे तत्व का परमाणु अथवा परमाणुओं के समूह आ जाते हैं, विस्थापन अभिक्रिया या प्रतिस्थापन अभिक्रिया कहलाता है। जैसे उदाहरण के तौर पे देखिए आप, जैसे यहाँ पे क्या है, C U S O four copper sulphate plus F E, तो एफ ई क्या करता है कि सी यू के यहाँ से विस्थापित करके उसका स्थान ग्रहण कर लेता है, तो यहाँ बनता है F E S O four और सी यू क्या होता है यहाँ से प्रतिस्थापित हो जाता है। तो ये आप एग्जाम्पल लिख सकते हैं, ठीक है।
अगला प्रश्न देखिए आपका मिसेल, मिसेल के बारे में बताना कि मिसेल क्या है, ठीक है। तो देखिए देखिए मिसेल के बारे में बताना होगा, तो देखिए कैसे बताने बताएंगे, ठीक है, कि साबुन के अणु लंबी श्रृंखला वाले कार्बोक्सिलिक अम्लों के सोडियम एवं पोटेशियम लवण होते हैं। साबुन का अणु दो सिरों वाला होता है जिसे निम्न प्रकार प्रदर्शित किया जाता है, ठीक है। हाइड्रो हाइड्रोकार्बन भाग तेल में घुलकर जबकि आयनिक भाग जल में घुल जाता है। जल में साबुन घोलकर कपड़ा धोने पर साबुन के अणु मिसेल संरचना तैयार करते हैं, ठीक है। जहां साबुन के अणु का एक सिरा तैलीय कण की ओर तथा आयनिक सिरा बाहर की ओर होता है, इससे पानी में इमल्शन बनता है। इस प्रकार साबुन का मिसेल मैल को पानी में घोलने में मदद करता है और हमारे कपड़े साफ हो जाता है, ठीक है। तो मिसेल का निर्माण जो होता है, तो देखिए इस प्रकार से आप क्या करेंगे, इसकी संरचना देख लेंगे कि यहाँ सोडियम क्या है, सोडियम निकल रहा है, तेल की बूंद इसमें पड़ रहा है, तो ये सोडियम मिसेल का निर्माण इस तरह होता है। तो आप चित्र बना के इस तरह दिखा सकते हैं, बस इस पर टिप्पणी लिख दीजिएगा, मिसेल की संरचना करते हैं, जहाँ साबुन के अणु का एक सिरा तैलीय कण की ओर तथा आयनिक सिरा बाहर की ओर होता है, इसमें पानी में इमल्सन बनता है। इस प्रकार साबुन का मिसेल, जो मिसेल जो होता है, देखिए साबुन का जो मिसेल होता है पानी को पानी में घोलने में मदद करता है। ये पॉइंट तो एकदम जरूर याद रखिएगा, ठीक है। और यहाँ पे इसकी संरचना इस प्रकार दिखा सकते हैं, ठीक है। इस प्रश्न को आप तैयार जरूर कीजिएगा। अगला है आपका उदासीनीकरण अभिक्रिया क्या है, ठीक है। तो देखिए इसको आप कैसे लिखेंगे, तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, उदासीनीकरण अभिक्रिया क्या होता है। अम्ल छा अम्ल क्षारकों या क्षारीय ऑक्साइड से क्रिया करके उनके प्रभाव को नष्ट कर देते हैं तथा लवण व जल का निर्माण करते हैं। लवण व जल बनाने की यह क्रिया ही उदासीनीकरण अभिक्रिया कहलाता है। मतलब अम्ल और क्षार परस्पर क्रिया करके लवण एवं जल बनाते हैं तो उसे क्या कहते हैं, उदासीनीकरण अभिक्रिया कहते हैं। एक उदाहरण जरूर लिख दीजिएगा कि H C L plus N A O H, तो एन ए सी एल और प्लस एच टू ओ बनता है, तो ये उदासीनीकरण अभिक्रिया का एक उदाहरण है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप उदासीनीकरण अभिक्रिया टिप्पणी लिखने के लिए कहेगा तो इस प्रकार से आपको लिखना पड़ेगा। अब इसके बाद ये अथवा में दिया है, पहला कि विरंजक चूर्ण के दो उपयोग, इस प्रश्न को भी आप जरूर तैयार कर लीजिएगा। इसके अलावा संक्षारण, तो अभी सभी सुबह वाले क्लास में आप लोगों को पढ़ाए थे कि संक्षारण क्या होता है, तो आप संक्षारण पढ़े होंगे। इसके साथ प्लास्टर ऑफ पेरिस का एक उपयोग लिखना है। तो देखिए उपयोग क्या होता है प्लास्टर ऑफ पेरिस का, तो जैसे प्लास्टर वलास्टर होता है तो वहाँ पर क्या करते हैं, प्लास्टर ऑफ पेरिस का ही उपयोग करते हैं प्लास्टर करने में ना। तो यहाँ पे आप इन सभी प्रश्नों को एक बार देख के जरूर जाइएगा। तो दोनों प्रश्न में अथवा में दिया है, तो ये सभी प्रश्न आप जरूर तैयार कर लीजिएगा। संक्षारण अभी सुबह पढ़ाए थे आप सभी को। विरंजक चूर्ण क्या होता है ये अभी फार्मूला बताया है, इसके दो उपयोग। देखिए विरंजक चूर्ण चूर्ण क्या होता है, तो विरंजक चूर्ण होता है पानी को क्या कर कीटाणुनाशक बनाने के लिए, प्रयोग किया जाता है, ठीक है। इस प्रकार से उपयोग लिख सकते हैं। अब देखिए यहाँ से उपखंड ग प्रारंभ होता है। इन सभी प्रश्नों को भी आपको तैयार करना है। देखिए पाचन क्रिया से आप क्या समझते हैं, मानव में पाचन क्रिया का सचित्र वर्णन कीजिए। तो आप पाचन क्रिया आप सभी को पढ़ा है, तो पाचन क्रिया क्या होता है, मानव में पाचन क्रिया का सचित्र वर्णन करना, ये टोटल चार नंबर का प्रश्न रहेगा। अगला प्रश्न आपका है कि निम्नलिखित में से किन्हीं दो पर संक्षिप्त लिखना है। जैसे यहाँ पे विखंडन हुआ, पुनरुद्भवन क्या होता है, मुकुलन क्या होता है, इन सभी पर संक्षिप्त टिप्पणी यदि आपको लिखने के लिए आता है तो आप इस प्रश्न को कीजिएगा। ये टोटल चार नंबर का रहेगा। अगला प्रश्न आप तैयार कर लीजिएगा, जीवाश्म क्या है, जैव विकास के प्रमाण के रूप में उनकी भूमिका का वर्णन कीजिए। टोटल चार नंबर का ये भी प्रश्न रहता है। अगला तैयार कर लीजिएगा कि गैर परंपरागत या नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत से आप क्या समझते हैं, किन्हीं तीन नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों का विस्तार से वर्णन कीजिए। देखिए नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत में जैसे आपका सौर ऊर्जा आ जाएगा, सौर ऊर्जा, दूसरा आ जाएगा पवन ऊर्जा, ठीक है। तो इस प्रकार से जो नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत है आप लिख सकते हैं, सोलर पैनल लिख सकते हैं, सोलर पैनल, ठीक है। ये सब क्या हो जाएंगे, नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत के अंतर्गत आते हैं। ये टोटल छः नंबर का प्रश्न है। अथवा में देखिए दिया है कि पौधों में जल, खनिज लवण एवं भोजन की परिवहन स्थानांतरण प्रक्रिया का विस्तार से वर्णन करना है। तो ये सभी जितने भी प्रश्न बताए इन सभी प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिए, ठीक है फ्रेंड्स। तो जितने भी प्रश्न आपको बताए हैं उन सभी प्रश्नों को आप जरूर तैयार कीजिए। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।